और भाई आज क्या माल मसाला आया है तो काफी तगड़ी है बाई चमक उठी है जिन्दगी सब्सक्राइब दबा दो गए तो और चमक जाओंगा मैं सो मैं क्या आओ जी पधारो जी दुनिया में चल रहा है 5G हमारे पास आचुक हैं लेकिन बोटेडो सो 191 जी बहुत ही खराब इंट्रो था लेकिन आप सब्सक्राइब जरू कर लेना सो सबसे बहले बता दो इनकी प्राइस अभी 1500 रुपे के आसपास है और इन में आपको वन चमक रिया यहां पर और एलेडी लाइट जो नियॉन टाइप की लाइट होती है वह देखने के लिए मिल जाती है और यह इसके लुक्स को काफी ज़्यादा एंहांस कर देती है एंड हिंज काफी अच्छी क्वालिटी का है ताइप सी पोर्क मिल जाता है आपको एंड खोल गेमिंग वाइब आती है इन को अभी साइड मैं रखता हूं से लाइट मिल जाती है और लुक्स अंड डिजाइन आपको पसंद आएगा फिट कि अगर बात कुरूई यहां पर तो एक चीज मैंने नोटिस की इसका जो टीड़ूस का हेड है वो थोड़ा मूटा है और नोटे हैं and fit ना हूँ धंग सेब डंग से फदर अगर पैसिव नोट से कांसलेशन की बात करूँ तो इन में पैसिव नाईस कांसलेशन भाई बहुत कमाल की मिल जाती है इना इंड जाती है अगर मैं इनके फीचर के बात करूँ तो इन में आपको IPX5 की रेडिंग मिल जात करके आप basic सारे जो चीज़ें हैं like songs को change करना या फिर calls को answer and reject करना या फिर Syria Google को wake करना यह सारी चीज़ें आप कर सकते हो easily and इनमें आपको एक beast mode मिल जाता है उसको भी आप activate कर सकते हो जिसके आरम में further latency में बात करूँगा connectivity की अगर बात करो तो Bluetooth 5.2 की connectivity connectivity मिल जाती है and IWP इंस्टा वेक और वाली जो technology है अच्छे से काम करती है जैसी आप इसके धकन को खोलोगे बेसिकली लिड को खोलोगे तुरंत आपके phone के साथ ही connect हो जाएंगे and connection में कोई भी दिकत नहीं आती है completely stable connectivity आपको मिल जाती है आपको यह earphones काफी जादा पसंद आने वाले हैं क्योंकि बेस इनमें काफी थंपी है आपको अच्छा लगेगा इनमें जो भी आपको बेस मिल जाता है treble हाला कि तोड़े से weak लगते हैं में क्योंकि बेस जादा है तो mostly जितने भी TWS आते हैं सब में ऐसा ही होता है आपको अच्छे से सुनाई देंगे हाला कि थोड़े से अंप्लिफाइट सांड करते हैं अच्छे से काम करती है वह लो लेटेंसी मैं इनमें गेमिंग करके देखी गेमिंग इंक्स्पिरियंस बहुत बठया रहना वाला आपको इनमें आपको बीस मून मिल जाता है सबसे पहली चीज स्टीरो सेपरेशन अच्छा है जिसके वैसे फुच्छ वगरा काफी अच्छे से सुनाई देते हैं आपको मलब कौन लेफ्ट से आ रहा है कौन राइट से इसली मालूम चल जाएगा आपको और उसके आदिन में जो लो लेटेंसी है तो गोलियों के चलन सब्सक्राइब करते हैं लेकिन इंडोस में कॉलिंग हो जाती है दूसरे इंसान को आपके आवास काफी क्लियरली पहुंचती है आपको उसमें दिक्कत ने आएगी इंडोस के लिए मैं थोड़ा मतलब डिलेमा में थोड़ा डाइसी हूं कि इनको आप ट्राफिक वगरा मे आप एक बार सुन लो आपको एक बेटर आइडिया लग जाएगा उससे अब जच कर पाऊगे कि आपको कॉलिंग के लिए इन टीड़वलेस को यूज करना चाहिए नहीं करना चाहिए तो अब यह जो मैं टीड़वलेस टेस्ट कर रहा हूं इस आर बोट एरडोक्स 191G हाल अब बात करते हैं अब बात करते हैं क्योंकि अब म्यूजिक तो सुन लिया गल्फ्रेंड से कॉल पर बात भी कर ली और दोस्तों साथ गेमिंग भी कर लिए लिखिन इन सारी चीजों करने के लिए बैक्री तो मांगता है नाप उनको तो बेसिकली इन में आपको सिंग चार्ज में जो कंपनी क्लेम करती है वो सिक साथ का क्लेम गरती है लेकिन मुझे परस्नल यूस पर 5-15 मिनिट्स तक का बैटरी बैकप मिल गया एक गहंटे 10-15 मिर्ट के आसपास लगते हैं यह था बैटी बैकड़ा सिलसिला लेकिन मुझे मालूम है आप मेंसे बहुत सारे लोग जाके नीचे सवाल पूछोगे क्या हम इसको 65W के चार्जर से चार्ज कर सकते हैं देखो इसका इसका इंस्ट्रेक्शन मैनुल उस पर क्लियरली मेंचेंड है कि आपको 10W के चार्जर के साथ चार्ज करना चाहिए बट मैंने 65W के चार्जर के साथ कोई दिक्कत नहीं आ सकते हुए उनका डिजाइन भी मुझे काफी जादा पसंद आया आपको भी पसंद आएगा तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब कोई भी सवाल या सो जहाब है तो कॉमेंट करना मन भूलना मैं मिलता आपको अगले वीडियो में अंटिल देन ओवर रो झाल